आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं शिबाइनु कॉइन की एक लेटेस्ट और बहुत बड़ी अपडेट के बारे में शिबाइनु कॉइन की बर्निंग को लेकर आज एक बहुत बड़ी अपडेट हमें देखने को मिली है जहां पर 5 trillion monthly Shibainu coin को burn करने की planning की गई है और ये खुद Shibainu team की तरफ से confirm किया गया है कि इस तरह की news उन्होंने खुद spread की है यहां पर पूरी update क्या है किस तरह से ये burning होगी Shibarium किस तरह से help करेगा Shibainu coin की huge burning में ये सारी detail इस वीडियो में आपको मिलने वाली है तो make sure अप इस वीडियो को end तक जरूर देखें तो सबसे पहले यहां पर update है कि 5 trillion monthly burning होगी Shibainu token की खुद Shibainu team की तरफ से इसको unveil किया गया है और ये update आई है Shibainu content marketer Lucy की तरफ से उन्होंने recently बताया है कि Shibainu की burning में बहुत बड़ी help करने वाला है अब वो help कैसे करेगा इसके बारे में उन्होंने in detail बताया है उन्होंने ये mention किया है कि users जब Shibainu पर transaction करेंगे तो उसके बाद जो भी base fees होगी वो Shibainu contract के थूँ locked रहेगी पहले ये validators के लिए थी और इस base fees का भी division होगा 70% burning के लिए fees को रखा जाएगा बाकी 30% reserve रहेगा network के maintenance में बाकी fees collect की जाएगी bone token के रूप में तो यहाँ पर bone token का भी एक बड़ा use case हमें देखने को मिल सकता है क्योंकि ये exchange किये जाएंगे या फिर किये जा सकेंगे with Shib token इस तरह से क्या होगा burn process के थूँ supply code धीरे-धीरे कम किया जाएगा दूसरा option यहाँ पर इन्होंने website को लेकर भी रखा है website पर भी burning होगी जो भी individual अपनी तरफ से initiate करना चाते है burning को वो website पर बस एक simple button के थूँ जिसमें initiate burn mention होगा वहाँ पर burning को initiate करके अपनी transaction को confirm करके भी burning कर सकते हैं तो in short Shibarium के आने से क्या-क्या फाइदा होने वाला है Shibainu coin की burning को कैसे impact करेगा सबसे पहली चीज ये supply को धीरे-धीरे reduce करता रहेगा जैसे-जैसे users transaction करेंगे वैसे-वैसे यहाँ पर burning बढ़ती जाएगी दूसरा यहाँ पर जो फाइदा होने वाला है धीरे-धीरे token की value भी increase होती जाएगी जो की ultimately benefit करेगी holders को ही क्योंकि जब demand supply maintain रहेंगे उसी तरीके से यहाँ पर price भी अच्छा कासा हमें देखने को मिलेगा इसके अलावा incentive जो मिलेगा bone token के रूप में उससे भी users motivate होंगे और contribute करेंगे क्योंकि उन्हें भी burning के बदले में कुछ न कुछ यहाँ पर मिलेगा तो इस तरीके से वो भी burning में participate करेंगे directly तो इस planning के बाद इस update के बाद क्या possibility है possibility यह है कि यहाँ पर उन्होंने खुदी mention किया है 5 trillion monthly token से लेकर 20 trillion token तक की burning possible हो सकती है अगर इस तरीके से चला जाए लेकिन अभी के time पर just यह speculation है अभी कुछ भी actual predict नहीं किया गया है कितने tokens accurately burn होंगे क्या criteria रहने वाला है क्या status रहने वाला है बट यह update काफी attractive है यहाँ तक कि Shiba Inu team के एक और member ने यह भी बोला है कि अगर इस चीज़ को timely implement कर दिया जाए तो next bull season में काफी अच्छा का सा फायदा team को हो सकता है project को हो सकता है क्योंकि काफी नए players यानि की काफी नए investors इस चीज़ को लेकर attract हो सकते हैं और Shiba Inu coin को next bull run में अच्छे खासे holders मिल सकते हैं तो काफी बड़ी update थी I think Sunday बनाने के लिए काफी है क्योंकि 5 trillion monthly burning अगर Shiba Inu token की हो जाती है तो देखते ही देखते Shiba Inu coin का price हमें आसमान पर दिखेगा क्योंकि सबी लोग एक ही wait कर रही है Shiba Inu coin की burning कब होगी Shiba Inu coin एक रुपया कप जाएगा एक डॉलर कप जाएगा तो इन सारे सवालों के जवाब हमें आटोमेटिकली मिल जाएगे अगर ये burn mechanism active हो जाता है आपको क्या लगता है क्या ये possible है कि इस तरह से planning करके Shiba Inu coin की इतनी huge burning पर मंत की जा सकती है या just ये एक ऐसी update है जिसका हम wait ही करते रह जाएगे जो भी आपकी राय है comment section में जरूर बताए फिलहाल वीडियो में इतना ही था वीडियो काम का लगा हो तो like कर देना मिलती हूँ next वीडियो में तब तक के लिए take care बाई